स्टूडेंट स्टार्ट कर रहे हैं mid term examination 22-23 session का प्रैक्टिस question paper DOE का क्लास टेन साइंस के लिए। तो इसका फर्स्ट पार्ट जो था वो हमने प्रीवियस वीडियो में कर लिया था, तो वहाँ से आप सेक्शन ए इसका चेक कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे हमने सारे ही क्वेश्चंस किए थे, तो वीडियो को शेयर भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज हम करने जा रहे हैं इसका सेक्शन बी। तो सेक्शन बी को हम ध्यान से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से स्टार्ट है ये। तो ये सारे क्वेश्चन तो हो चुके हैं। देखिए सेक्शन बी में आ गए हम। तो इसका क्वेश्चन 21 सबसे पहले पढ़ते हैं। Sohan has put a piece of calcium in the beaker half filled with water. He observed that it sank down first but start floating on the water after some time. Give reason. तो सोहन ने क्या किया, कैल्शियम का एक टुकड़ा वाटर में डाला, हाफ फिल्ड वाटर में। उसके बाद उसने देखा कि वो पहले तो सेंक डाउन यानी डूबा, डूब गया और उसके बाद फ्लोट करने लगा कुछ देर बाद। तो रीज़न देना है। तो देखिए अगर हम कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम की जो डेंसिटी होती है, कैल्शियम की डेंसिटी 1.5 ग्राम पर सेंट, क्यूबिक सेंटीमीटर होती है, ठीक है, जिसके कारण वो क्या होता है, सिंक कर जाता है, डूब जाता है, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप कैल्शियम को आप पानी में डालोगे, reaction of calcium with water is not violent, वो ज़्यादा वायलेंट नहीं होगा, ठीक है। उसके कारण जो हाइड्रोजन बनेगी, अब आपको पता है ना कैल्शियम और वाटर जब रिएक्ट करेंगे तो हाइड्रोजन गैस बनेगी। तो ये रिएक्शन क्योंकि वायलेंट नहीं है तो जो हाइड्रोजन होगी वो एस्केप नहीं करेगी, ठीक है। Hydrogen so form does not escape, rather stick to the metal surface, बल्कि वो क्या करेगी, मेटल सरफेस से स्टिक कर जाएगी। जो हाइड्रोजन गैस के बबल्स होंगे वो मेटल सरफेस से स्टिक चिपक जाएँगे, जिससे ये कैसी होती है, हाइड्रोजन गैस लाइटर होती है ना, तो जिसके कारण अब ये लाइटर हो जाएगा तो इसके कारण ये क्या करने लगेगा, फ्लोट करने लगेगा। क्लियर। तो ये इसका रिएक्शन है इससे रिलेटेड। कैल्शियम और वाटर को मिलाया तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। हाइड्रोजन गैस जो होती है ये, क्योंकि रिएक्शन वायलेंट नहीं है, एस्केप नहीं करेगी, जिसके कारण वो मेटल सरफेस से स्टिक करेगी और उसको वो अब, वो बाद में क्या करने लगेगा, फ्लोट, पहले लेकिन सिंक कर जाएगा अपनी डेंसिटी के कारण, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि कैल्शियम जो होता है वो कैच, फायर कैच नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि कैल्शियम का जो रिएक्शन है वाटर के साथ वो वायलेंट नहीं होता, ठीक है। तो वायलेंट नहीं होगा जिसके कारण वो फायर कैच नहीं करेगा। बट अगर इसी में अगर हम सोडियम की बात करें तो वो रिएक्शन कैसा होगा, वायलेंट होगा, जिसके कारण वो फायर कैच करेगा, ठीक है। तो याद रखेंगे ये सब, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो ये रीज़न वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट इसका चॉइस वाला क्वेश्चन देखेंगे। State the property of metal due to which electric wire are made from copper. ऐसी मेटल की कौन सी प्रॉपर्टीज़ है जिसके कारण कॉपर को हम वायर बनाने में यूज़ करते हैं। तो देखिए मेटल की तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ आपने पढ़ रखी है, जैसे मेटल डक्टाइल होती है, है ना, और उसके अलावा डक्टिलिटी, मैलिबिलिटी और हार्ड होती है जनरली, एक्सेप्शन है तो वो याद करेंगे आप। उसके अलावा डेंसिटी हाई होती है मेटल्स की, गुड कंडक्टर होती है। तो वैसे तो बहुत सारी प्रॉपर्टी है, बट वो प्रॉपर्टी बतानी जिसके कारण आप इसे वायर के फॉर्म में यूज़ कर सकते हो। तो देखिए वायर के फॉर्म में यूज़ करने के लिए मेटल के पास क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, लाइक कॉपर को हम वायर में यूज़ करते हैं ना, तो उसके पास दो प्रॉपर्टी होती है मेटल, एक तो डक्टाइल होती है, डक्टाइल के कारण उसको हम वायर में स्ट्रेच कर सकते हैं ना, तो जिसके कारण उसकी हम वायर बनाएंगे। तो मेटल की ये वाली प्रॉपर्टीज के थ्रू ही हम वायर बना पाते हैं। दूसरा वो इलेक्ट्रिसिटी की गुड कंडक्टर होती है, ठीक है। तो जस्ट आपको वायर के लिए पूछी है प्रॉपर्टी, तो आपको ये दो ही प्रॉपर्टी बतानी है, डक्टाइल होती है और इलेक्ट्रिसिटी की गुड कंडक्टर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what are reflex action and reflex arc, ठीक है। तो रिफ्लेक्स एक्शन क्या होते हैं, उसके बाद रिफ्लेक्स आर्क क्या है। तो देखिए रिफ्लेक्स एक्शन जो होते हैं वो इनवॉलेंट्री होते हैं, सडन होते हैं, ठीक है। तो ऐसे जो एकदम से हो जाए ऐसे एक्शन या ऐसी मूवमेंट्स, ठीक है, तो इनको हम क्या कहेंगे, रिफ्लेक्स एक्शन कहेंगे, ठीक है। जैसे कोई अनुक्रिया होगी उसको रिस्पॉन्स करेंगे, ठीक है, एकदम से हो जाएंगे। जैसे कि आपको पता है ब्राइट लाइट जैसे ही हमारी आईज पे पड़ती है तो हमारी आईज क्या हो जाती है, अपने आप क्लोज हो जाती है ना एकदम से। तो ऐसे जो सडन एक्शन या मूवमेंट होती है, ठीक है, उनको हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। तो रिफ्लेक्स, अच्छा इसका नेक्स्ट पार्ट था रिफ्लेक्स आर्क क्या होती है। तो a reflex is made possible by neural pathway. तो जो ये रिफ्लेक्स एक्शन है ये पॉसिबल होंगे एक पाथवे से जिसको हम रिफ्लेक्स आर्क कहेंगे, ठीक है। Which can act and on an impulse before that impulse reach the brain. तो ये रिफ्लेक्स आर्क होती है, ये याद कर लेना। नेक्स्ट इसका जो चॉइस वाला क्वेश्चन है, trace the sequence of events occur when a bright light is focused on your eyes. तो देखिए तो रिफ्लेक्स एक्शन है ना कि ब्राइट लाइट आईज पे पड़ती है तो हमारी आईज क्या हो जाती है, ब्लिंक करती है या फिर शट हो जाती है ना।
तो क्या क्या होता है इवेंट्स बताने कि ब्राइट लाइट पड़ते ही हमारी आइज़ में क्या क्या होगा। तो सबसे पहले तो देखिए अगर इसे एक्सप्लेन करना चाहिए तो आप एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। द रिसेप्टर सेल जो होती है वो इन्फॉर्मेशन लेगी पहले तो, ठीक है। उसके बाद ये जो इंफॉर्मेशन है वो सेंड करेगी सेंसरी न्यूरॉन को, उसके बाद सेंड होगा ब्रेन में और फिर ब्रेन से रिवर्ट हो जाएगा मोटर न्यूरॉन में, और जिसके कारण प्यूपिल क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। तो ये सारी इवेंट्स होती है। अब इन इवेंट्स को आप चाहो तो फ्लो चार्ट फॉर्म में भी लिख सकते हो। रिसेप्टर ने रिसेप्टर ने किसको भेजा, सेंसरी न्यूरॉन को, फिर ब्रेन को, फिर मोटर न्यूरॉन को, फिर आई से आई मसल कंट्रैक्ट हुई जिसके कारण प्यूपिल क्लोज हुआ और ब्लिंक और आई शट होने लग जाती है। क्लियर? तो ये सारे क्या है, इवेंट्स है, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है आपका। Draw a flow chart of a food chain consisting of four trophic level. तो देखिए फूड चेन क्या होती है, जो प्रोसेस है एनर्जी ट्रांसफर का from one trophic level to another, ठीक है। एनर्जी ट्रांसफर करने का जो प्रोसेस है ऑर्गेनिज्म में उसको हम फूड चेन कहते हैं, ठीक है। ये तो डेफिनेशन हो गई अगर आ जाती है, बट आपको क्वेश्चन में ना एक फ्लो चार्ट बनाना है फूड चेन का जिसमें चार ट्रॉफिक लेवल हो। तो देखिए food chain three trophic level की भी हो सकती है, फोर की भी हो सकती है, फाइव की भी हो सकती है। तो हमें फोर ट्रॉफिक लेवल्स की बनानी है। तो अगर हम इसे बनाएं तो देखिए अगर मैं इसे ऐसे ट्रायंगल, ये मैं ऐसे करके ट्रायंगल की फॉर्म में बनाऊँ तो सबसे नीचे जो लेवल होता है वो प्राइमरी ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होते हैं, सॉरी सबसे नीचे जो होते हैं वो प्रोड्यूसर्स होते हैं, उसके बाद प्राइमरी होते हैं, प्राइमरी ऑर्गेनिज्म, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी कंज्यूमर के बाद क्या होते हैं, सेकेंडरी, और सेकेंडरी के बाद फोर्थ लेवल किसका होगा, टर्शरी का, ठीक है। तो प्रोड्यूसर, प्राइमरी कंज्यूमर किसको, आ, किस पे फीड होंगे, प्रोड्यूसर, तो प्रोड्यूसर्स को कौन खाएगा, प्राइमरी, सेकेंडरी वाले प्राइमरी को और टर्शरी वाले सेकेंडरी को, ठीक है। तो अगर प्रोड्यूसर की बात करें तो प्रोड्यूसर में क्या आ गया, ग्रास है ना। उसके बाद ग्रास को किसने खाया, रैट ने खाया, प्राइमरी कंज्यूमर। उसके बाद सेकेंडरी कौन होगा, रैट को कौन खाता है, स्नेक, और स्नेक को कौन खाएगा, हॉक, बाज, है ना। तो ये हमारी फोर ट्रॉफिक लेवल की क्या बन जाएगी, फूड चेन बन जाएगी, ठीक है। सबसे पहले आ, अगर हम ऊपर से स्टार्ट करें तो ये इसको खाता है, फिर ये इसको खाता है, ये इसको, या ग्रास को रैट ने खाया, रैट को स्नेक ने खाया, स्नेक को हॉक ने खाया, ठीक है।
अब इसमें एक क्वेश्चन मैं और बता देती हूँ। अगर मान लो इन्होंने बोला कि टेन परसेंट लॉ के अकॉर्डिंग किसको कितनी एनर्जी ट्रांसफ़र होगी, तो मान लीजिए अगर इसके पास थाउजेंड जूल एनर्जी है, ठीक है, तो बाकियों को कितनी कितनी मिलेगी। तो आप ना जब भी नीचे वाला लेवल आपको पता हो, ऊपर वाले लेवल पे जाने के लिए आप क्या करेंगे, टेन परसेंट लॉ लगाने का मतलब होता है कि इसका टेन परसेंट निकालिए, वो कितना आएगा, एक ज़ीरो कट गई तो टेन से डिवाइड हो जाएगा ये, तो टेन से डिवाइड होगा तो हंड्रेड आ जाएगा। फिर ये टेन से डिवाइड होगा तो ये टेन जूल आ जाएगा, और ये टेन से डिवाइड होगा तो वन जूल आ जाएगा। मान लो इससे ऊपर भी होता तो वन बाई टेन कितना हो जाता, जीरो पॉइंट वन जूल, है ना। तो यानी कि जब आपको नीचे वाले लेवल का एनर्जी पता है और ऊपर वालों का निकालना है तो आप टेन से क्या करते जाइए, डिवाइड करते जाइए, ठीक है। लेकिन अगर ऊपर वाले का पता हो और नीचे वाले का निकालना हो तो फिर आप टेन से क्या करते जाएँगे, मल्टीप्लाई करते जाएँगे। तो ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि एनर्जी किसको कितनी ट्रांसफ़र होगी। तो अभी तो फिलहाल जस्ट ये चार ट्रॉफिक लेवल की आपको फूड चेन बोली थी, तो ये आपका आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर में आपको देखिए ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, how the galvanization method does work to protect the iron object from rusting. तो आपको पता है आयरन को रस्टिंग से बचाने के लिए हम कुछ मेथड यूज़ करते हैं, जैसे ऑयलिंग कर देते हैं, ग्रीजिंग कर देते हैं, और एक और प्रोसेस होता है गैल्वनाइजेशन। तो एक क्वेश्चन तो ऐसे आ सकता है कि आयरन को रस्टिंग से बचाने के लिए क्या क्या किया जाता है, ऑयलिंग, ग्रीजिंग, और तीसरा मेथड होता है गैल्वनाइजेशन। अब ये जो गैल्वनाइजेशन मेथड है ये कैसे रस्टिंग से बचाता है? रस्टिंग का मतलब समझते हो ना, आयरन जब कॉन्टैक्ट में आता है वाटर एंड ह्यूमिडिटी के, तो उसमें एक लेयर लग जाती है, उसको रस्टिंग कहते हैं, ठीक है। तो रस्टिंग से कैसे प्रिवेंट करता है गैल्वनाइजेशन प्रोसेस। तो गैल्वनाइजेशन देखिए होता क्या है, the iron और steel object are coated in a thin layer of zinc. इनको हम कोटिंग कर देते हैं जिंक लेयर की, आयरन और स्टील ऑब्जेक्ट को, जिससे क्या होता है जिंक जो लेयर ऊपर से लगेगी ये ना स्टॉप कर देगी ऑक्सीजन एंड वाटर के कांटेक्ट को मेटल तक पहुँचने में, ठीक है। इस तरीके से रस्टिंग से बचा लेगी, ठीक है। तो ये रस्टिंग प्रोसेस तो सॉरी गैल्वनाइजेशन प्रोसेस चला पता चल गया ना कि आयरन और स्टील को हम जिंक की कोटिंग से कोट कर देते हैं, ठीक है, जिससे जिंक अंदर मेटल के अंदर वाटर और ऑक्सीजन को कांटेक्ट में नहीं आने देती है, ठीक है, जिससे जंग नहीं लगेगा। उसके बाद आपको बोला है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी का चॉइस वाला क्वेश्चन है, what is thermite reaction, what is the use of this reaction. तो थर्माइट रिएक्शन क्या होता है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। तो देखिए थर्माइट रिएक्शन क्या है, the reduction of a metal oxide. जब एक मेटल ऑक्साइड का रिडक्शन होता है, रिडक्शन का मतलब समझ गए ना, ऑक्सीजन का रिमूवल, उसमें से ऑक्सीजन हट जाती है या फिर हाइड्रोजन ऐड हो जाना, ठीक है। तो जब रिडक्शन हो जाता है किसी मेटल ऑक्साइड का और उससे क्या बन जाती है, मेटल बन जाती है, बट किसकी यूज से रिडक्शन होगा, एल्यूमिनियम पाउडर की हेल्प से।
तो एल्यूमिनियम पाउडर क्या कर रहा है, रिडक्शन कर रहा है ना मेटल ऑक्साइड का, तो एल्यूमिनियम पाउडर क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा। जो रिडक्शन करे उसको हम क्या कहेंगे, रिडक-, रिड्यूसिंग एजेंट। क्लियर। तो रिडक्शन होगा मेटल ऑक्साइड का जिससे मेटल बन जाएगी, और ये रिडक्शन जो होगा एल्यूमिनियम पाउडर की हेल्प से होगा। Aluminium powder as a reducing agent काम करेगा, उसी रिएक्शन को हम थर्माइट रिएक्शन कहते हैं। तो अगर हम इसकी रिएक्शन बताएँ तो ये जैसे क्या है, फेरिक ऑक्साइड है ना, मेटल ऑक्साइड है ना, फेरिक ऑक्साइड, इसको हमने एल्यूमिनियम पाउडर से रिएक्ट किया तो एल्यूमिनियम पाउडर क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है, तो ये इसकी जो ऑक्सीजन है ना इसको हटा देगा। तो F E two O three में से ऑक्सीजन हट जाएगी तो जस्ट एफ ई बचेगा, है ना, आयरन बचेगा, और ये जो ऑक्सीजन है ये इसके पास आ जाएगी, ठीक है। और साथ में ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा तो हीट बहुत ज़्यादा निकलती है इसमें से। तो आयरन मेटल जो हमें मिलेगी ना वो मॉल्टन स्टेट में मिलती है। तो ये हमारा पहले तो डेफिनेशन याद कर लेना, थर्माइट रिएक्शन होता क्या है और उसका ये रिएक्शन होता है, ठीक है। अब देखिए ये जो रिएक्शन होता है मैंने बताया इसमें हीट निकलती है, तो ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है जिसमें लार्ज अमाउंट ऑफ हीट निकलती है, जिसके कारण मेटल जो हमें मिलती है ना, ये वाली मेटल जो मिलेगी ये मॉल्टन स्टेट में मिलेगी। अब अगर ये मॉल्टन स्टेट में मिलेगी तो हम इसको किसमें यूज़ कर सकते हैं, इसके यूजेस अगर पूछे तो वेल्डिंग पर्पज़ में, क्योंकि मॉल्टन स्टेट में है तो वेल्डिंग में यूज़ हो जाएगी, जिससे हम ब्रोकन रेलवे ट्रैक्स को ज्वाइन कर सकते हैं, आयरन ऑब्जेक्ट्स को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर मशीन के क्रैक पार्ट को भी हम ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जो मेटल है वो मॉल्टन स्टेट में। क्लियर। तो आपको पहले इसका डेफिनेशन लिख लेना है, देन आप बताओगे कि ये एक्सोथर्मिक है जिससे हीट निकलेगी, जिससे मेटल जो भी मिलेगी आपको, ये जो मेटल मिलेगी मॉल्टन स्टेट में मिलेगी, इसके कारण इसके यूज़ हम इसमें करेंगे, ठीक है। तो इसके यूजेस भी पूछे थे आपसे, what is the use of this reaction, तो ये सबको समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन, थर्माइट रिएक्शन, रिएक्शन भी देख लेना इसका। वैसे तो ये जस्ट टू मार्क्स का है, तो आपको जस्ट इस रिएक्शन की डेफिनेशन लिखनी है और यूज़ लिखना है, ठीक है। Write two different ways in which glucose is oxidise to provide energy in human body. दो तरीके बताइए जिससे ग्लूकोज ऑक्सीडाइज हो जाता है और एनर्जी देता है ह्यूमन बॉडी को। तो देखिए वो दो मेथड जो है, एक है फर्स्ट है एनारोबिक रेस्पिरेशन और एक होता है एरोबिक रेस्पिरेशन, जिसके कारण ग्लूकोज ऑक्सीडाइज होता है, ठीक है। तो ये तो आपने पढ़ा भी होगा इसकी डेफिनेशन। एनारोबिक रेस्पिरेशन क्या होता है, रेस्पिरेशन जिसमें, अ, जो होता किसकी है, respiration which takes place without oxygen, बिना ऑक्सीजन की हेल्प से जो रेस्पिरेशन हम करते हैं उसको एनारोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। अब ये एनारोबिक रेस्पिरेशन करता कौन है, यीस्ट का जो फर्मेंटेशन होता है उसमें एनारोबिक रेस्पिरेशन यूज़ होता है, या फिर कुछ बैक्टीरिया जो ब्रेक डाउन होते हैं, ठीक है। अ, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन कर देते हैं यीस्ट और बैक्टीरिया किसमें? ग्लूकोज को किसमें ब्रेक डाउन करते हैं? एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में। तो एनारोबिक रेस्पिरेशन में यीस्ट और बैक्टीरिया ब्रेक डाउन करते हैं ग्लूकोज का, किसमें? इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में। ऐसा अलग से क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है। एक और एनारोबिक रेस्पिरेशन का एग्जाम्पल है जो हमारा, जब हम विगरस एक्सरसाइज करते हैं तो जो मसल्स होती है उनको high amount of energy required होती है, बट ड्यूरिंग एक्सरसाइज ऑक्सीजन की जो, ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है वो कम हो जाती है, तो उसको पूरा करने के लिए हमारी मसल्स एनारोबिक रेस्पिरेशन करती है, ठीक है। तो ये पढ़ लेना मसल्स में एनारोबिक रेस्पिरेशन कैसे होता है। तो एनारोबिक रेस्पिरेशन में मसल्स में जब होगा तो ग्लूकोज ब्रेकडाउन किसमें हो जाएगा? लैक्टिक एसिड में। तो ये ध्यान रखना, मसल्स में जो है एक्सरसाइज करते वक्त रेस्पिरेशन होता है वो कौन सा वाला होता है? एनारोबिक, और उसमें ग्लूकोज किसमें ब्रेकडाउन हो जाता है? लैक्टिक एसिड में। बट जब यीस्ट और बैक्टीरिया भी एनारोबिक रेस्पिरेशन करते हैं तो उनमें ग्लूकोज किसमें चेंज हो जाता है? इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में। तो ये भी डिफरेंस याद रखना। बट दोनों में हो कौन सा रेस्पिरेशन रहा है? एनारोबिक। एनारोबिक किसकी हेल्प से? विदाउट ऑक्सीजन होता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा ग्लूकोज का जो क्वेश्चन था उसका दूसरा दो तरीके पूछे थे ना, तो दूसरा तरीका है एरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन में बस ये याद रखना ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है प्लांट और एनिमल ब्रेक डाउन करते हैं ग्लूकोज का कंप्लीटली, किसमें ब्रेक डाउन करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, और उससे एनर्जी रिलीज करते हैं, क्लियर। तो ये दो तरीके ग्लूकोज के ब्रेक डाउन होने के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो ग्लूकोज ऑक्सीडाइज के तरीके आपको पता चल गए, ठीक है, जिससे एनर्जी मिलेगी। नेक्स्ट इसका चॉइस वाला क्वेश्चन है, why the breathing rate in aquatic organism is much faster than that seen in terrestrial organism. मतलब जो पानी में रहने वाले जो जीव है उनका ब्रीथिंग रेट ज़्यादा तेज होता है किससे? टेरेस्ट्रियल जो ज़मीन में रहते हैं, ठीक है। तो एक्वेटिक जैसे फिश हो गई है ना, तो उनका ब्रीथिंग रेट ज़्यादा क्यों होता है? तो देखिए एक्वेटिक में क्या होगा, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन जो यूज़ करते हैं ना वो वाटर में डिजॉल्व होती है, ये तो पता है ना, वाटर में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होती है उसका यूज़ करते हैं वो, तो रेस्पिरेशन करने के लिए, ठीक है। Since the amount of dissolved oxygen is low, क्योंकि पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होती है वो कम होती है, ठीक है, किसके कंपैरिजन में? Amount of oxygen in the air, जो एयर में होती है, क्योंकि टेरेस्ट्रियल एनिमल जो होते हैं एयर से ऑक्सीजन ले रहे हैं तो वहाँ तो ज़्यादा है, बट पानी में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो क्या होती है? कम होती है। तो अगर कम है तो ब्रीथिंग रेट क्या हो जाएगा, वो ज़्यादा तेज़ी से ब्रीथ करेंगे, क्योंकि उन्हें ऑक्सीजन कम मिल रही है ना, तो वो जल्दी जल्दी ब्रीथ करेंगे, इसलिए ब्रीथिंग रेट एक्वेटिक का ज़्यादा होगा किससे? टेरेस्ट्रियल से। रीज़न समझा क्या, अमाउंट ऑफ डिसॉल्व ऑक्सीजन कम होता है किसके कंपैरिजन में? एयर के कंपैरिजन में। तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
Which property regarding movement is shown by the root and the shoot of the plant. तो देखिए रूट को अगर हम देखें तो वो देखिए ज़मीन पे है ना, तो वो कौन सा मूवमेंट करती है, हाइड्रोट्रॉपिज्म, ठीक है। तो रूट में कौन सा हो रहा है, हाइड्रोट्रॉपिज्म। अब ये जो इसका प्लांट वाला पार्ट है वो सन की तरफ है ना, तो सन की तरफ है तो उसमें, जो प्लांट वाला पार्ट है उसमें कौन सा होगा, फोटोट्रॉपिज्म, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इसका जो पार्ट है, during an experiment a scientist administers gibberellin in a plant, what expected change may occur in that plant. जब भी गिबरलिन हार्मोन डलता है प्लांट में तो क्या क्या चेंज होते हैं, तो उसके यूजेज या उसका रोल पढ़ लेना गिबरलिन का। एक तो ये एलोंगेशन ऑफ स्टेम, स्टेम को एलोंगेट करने में हेल्प करता है। अगर कोई ड्वार्फ प्लांट है, ड्वार्फ मतलब जो कम हाइट का प्लांट होता है, तो उसके स्टेम को क्या करेगा, एलोंगेट करेगा गिबरलिन। उसके अलावा break dormancy of seed and buds, seed and buds में अगर कोई इनएक्टिवनेस है, मतलब वो अच्छी तरह से विकसित नहीं हो पा रहे, तो उसकी डॉर्मेंसी को भी तोड़ता है, यानी उसको अच्छी तरह से सीड को डेवलप करने में हेल्प करता है। Next, promote internode elongation in beetroot cabbages. Beetroot cabbages में जो सेल डिवीजन होता है या इंटरनोड एलोंगेशन होता है उसे बढ़ाता है। उसके अलावा fruits can be left on plant longer, fruits जो होते हैं प्लांट में लंबे टाइम तक रह सकते हैं, ठीक है। तो ये गिबरलिन के प्लांट में क्या है, रोल है, इम्पोर्टेंस भी कह सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये जो सेक्शन बी है वो कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्शन सी स्टार्ट करेंगे। तो सेक्शन बी में हमने सारे क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है। तो अब नेक्स्ट सेक्शन सी वाला पार्ट आप वेट करना, ठीक है। इसको मैं कंप्लीट करा दूंगी एग्जाम से पहले पहले। तो बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना। ये हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, पार्ट थ्री में, पार्ट फोर।